पूर्व केंद्रीय मंत्री सुभाष महरिया के फिर भाजपा में आने से लक्ष्मणगढ़ में एक नई राजनीतिक बहस छिड़ी हुई है। विधानसभा चुनाव को लेकर लक्ष्मणगढ़ में भाजपा कांग्रेस तैयारियों में जुटी हुई है। लक्ष्मणगढ़ विधानसभा सीट पर कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ही प्रत्याशी होंगे, यह तय है। लेकिन भाजपा में आधा दर्जन से अधिक दावेदार लाइन में थे, जिसमें से किसान मोर्चा प्रदेशाध्यक्ष हरिराम रणवा ने भी इस बार मजबूती से ताल ठोक रखी थी। वहीं कयास लगाई जा रहे थे कि इस बार भाजपा रणवा को जरूर मौका देगी, लेकिन सुभाष महरिया के भाजपा में आने से रणवा की दावेदारी को बड़ी चुनौती के रूप में माना जा रहा है। चर्चा और कयासों पर विश्वास करें तो सुभाष महरिया लक्ष्मणगढ़ से टिकट मिलने के आश्वासन पर ही भाजपा में शामिल हुए हैं। अगर ऐसा है तो एक बार फिर हरिराम रणवा को झटका लगना तय है। रणवा वर्ष 2013 और वर्ष 2018 में हुए विधानसभा चुनाव में भी प्रमुख दावेदार थे, लेकिन भाजपा ने 2013 में सुभाष महरिया और 2018 के चुनाव में दिनेश जोशी पर दांव खेला, लेकिन गोविंद सिंह डोटासरा के सामने महरिया और जोशी दोनों को ही हार का मुंह देखना पड़ा था। इस वर्ष नवंबर दिसंबर में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर दिनेश जोशी भी फिर मजबूत दावेदारों में है। वैसे लक्ष्मणगढ़ विधानसभा सीट पर भाजपा से भागीरथ गोदारा, पूर्व उप प्रधान डालूराम चाहर, भंवरलाल डोटासरा, भूप सिंह पूनिया, हरलाल सिंह धायल भी दावेदारी की लाइन में है, लेकिन सुभाष महरिया, हरिराम रणवा और दिनेश जोशी को ही मजबूत दावेदारों में माना जा रहा है। पार्टी किस पर दांव खेलेगी, यह आने वाला समय ही बताएगा।